तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसबीआई बैंक की शौर्य Home Loan स्कीम के बारे में, जिसमें यहाँ पे कोई भी डिफेंस पर्सन, कोई भी नेवी का एम्प्लॉय, कोई भी जो है एयरफोर्स का पर्सन जो है अप्लाई कर सकता है यहाँ पे Home loan के लिए, और उसको काफी अच्छे जो है बेनिफिट भी देखने को मिलते हैं और उसको सबसे कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर यहाँ पे Home loan मिलता है। और हम ये भी जानेंगे अगर हम यहाँ से 15 लाख रुपए का Home loan लेते हैं तो हमको जो है किस्त कितनी देनी पड़ेगी, टोटल इंटरेस्ट हमको कितना पे करना पड़ेगा। तो चलिए आज देखते हैं। जैसे सबसे पहले हम देखते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट की जो है यहाँ पे, अगर यहाँ पे स्कीमों वाइज देख सकते हो, रेगुलर Home loan हो गया, CRE home loan, top up loan, realty loan जिसको प्लॉट लोन भी बोलते हैं, लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी हो गया। इसके अलावा यहाँ पे देखिए जैसे आपको privilege home loan, Shaurya home loan या अपना घर, ये तीन स्कीमें ऐसी हैं जो कि गवर्नमेंट इंप्लॉयज के लिए चलाई जाती हैं। Shaurya Home Loan ये मेनली उन लोग को फोकस करती है जो कि डिफेंस पर्सन होते हैं। अब देखिए उनको जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट में जो है काफी अच्छे बेनिफिट जो है प्रोवाइड किए जाते हैं। रेट ऑफ इंटरेस्ट पर कंसेशन भी देखिए काफी प्रोवाइड किया जाता है। जैसे कि देखिए 5 बेसिक पॉइंट का कंसेशन प्रोवाइड किया जाएगा अगर आपका सैलरी अकाउंट एसबीआई बैंक में है और अगर आप जो है डिफेंस पर्सन हो या कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो। इसके अलावा जो है अगर आप कोई वुमेन इंडिविजुअल हो तो इस, उसके लिए अलग से जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट में कंसेशन मिलता है। तो यहाँ पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका 8.5 से लेकर 9% के अराउंड जो है देखने को मिलेगा। अब ये डिपेंड भी करेगा आपका क्रेडिट स्कोर कितना अच्छा है, उसके हिसाब से भी जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट तय होता है। इसके अलावा बात करें प्रोसेसिंग फीस की, तो देखिए अगर आप जो है Shaurya Home Loan स्कीम के थ्रू लेते हो आपकी कोई भी जो है प्रोसेसिंग फीस यहाँ पे नहीं लगती है। अब यहाँ पे स्कीम के बारे में आप देख सकते हो, यहाँ पे अगर आपको कोई भी न्यू है प्रॉपर्टी परचेज करनी है या उसमें कंस्ट्रक्शन कराना है, रिनोवेशन रिपेयर कराना है, उसके लिए आप जो है कोई भी डिफेंस पर्सन जो है Shaurya Home Loan स्कीम के थ्रू जो है लोन ले सकता है। अब यहाँ पे फीचर्स देख सकते हो तो लो इंटरेस्ट रेट है, जीरो प्रोसेसिंग फीस यहाँ पे लगती है, कोई भी हिडन चार्जेस नहीं लगते, कोई भी प्री पेमेंट पेनाल्टी नहीं देनी पड़ती है, interest changes on daily reducing balance है, 30 सालों के लिए आप मैक्सिमम लोन ले सकते हो। वुमेन बॉरोवर के लिए इंटरेस्ट में कंसेशन भी मिलता है। इसके अलावा बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का, तो इंडियन रेजिडेंट अप्लाई कर सकते हैं इस स्कीम से। मिनिमम एज अप्लाई करने के 18 साल है, मैक्सिमम 75 ईयर की एज तक जो आप अपने लोन को चुका सकते हो। 30 सालों के लिए आप मैक्सिमम यहाँ से लोन ले सकते हो। बात करें डॉक्यूमेंटेशन आपके क्या क्या लगते हैं, तो देखिए एम्प्लॉयर आइडेंटिटी कार्ड आपको देना पड़ेगा सब, उसके बाद लोन एप्लीकेशन का फॉर्म जो है फिलअप करके 3 पासपोर्ट साइज फोटो के साथ एक आईडी प्रूफ देना पड़ेगा और एक एड्रेस प्रूफ देना पड़ेगा। अब यहाँ पे कुछ प्रॉपर्टी रिलेटेड डॉक्यूमेंट देने पड़ेंगे, वो अलग अलग होंगे। जैसे कि आप कोई न्यू प्रॉपर्टी खरीद रहे हो तो उसके लिए अलग डॉक्यूमेंट होगा, आपकी कोई एग्जिस्टिंग प्रॉपर्टी है उस पर कंस्ट्रक्शन करा रहे हो तो उसके लिए अलग डॉक्यूमेंट होगा। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स की आपको लिस्ट मिल जाएगी, जैसे permission for construction, registered agreement for sale या अलॉटमेंट लेटर हो गया या स्टैम्प एग्रीमेंट फॉर सेल हो गया। इसके बाद share certificate, maintenance bill, electricity bill, property tax receipt भी आप दे सकते हो, registered development agreement of the builder दे सकते हो, कन्वेंस डीड हो गया जो है कोई न्यू प्रॉपर्टी खरीद रहा हो, और जो भी आपने पेमेंट बिल्डर या सेलर जिससे आपने खरीदा है तो उसको जो है पेमेंट रिसिप्ट भी जो है यहाँ पे दिखानी पड़ेगी।
अब बैंक अकाउंट स्टेटमेंट भी जो है आपको दिखाना पड़ेगा लास्ट सिक्स मंथ का, जिस भी अकाउंट में आपकी सैलरी आती होगी। और अगर आपका पहले कभी लोन चला हुआ है तो उसका भी स्टेटमेंट आपको एक साल का दिखाना पड़ेगा। इनकम प्रूफ के तौर पे देखिए जो सैलरीड एप्लीकेंट होंगे, को एप्लीकेंट और गारंटर, तो उनके लिए जो है salary slip last three month का। इसके अलावा फॉर्म सिक्सटीन लास्ट टू ईयर का दे सकते हो। अगर आपके पास फॉर्म सिक्सटीन नहीं है तो आप आईटीआर भी दे सकते हो टू फाइनेंशियल ईयर का। तो ये देखिए इनकम प्रूफ रिक्वायरमेंट होता है यहाँ से एसबीआई बैंक से शौर्य होम लोन स्कीम के थ्रू अगर आप लोन लेते हो तो ये ये डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे देने पड़ते हैं। अब हम यहाँ पे बात करने वाले हैं कि अगर हमको शौर्य होम लोन स्कीम से 15 लाख रुपए का होम लोन लेना है तो 15 लाख का सबसे पहले हमने अमाउंट डाला। अब रेट ऑफ इंटरेस्ट तो उन्होंने यहाँ पे बताया नहीं है, अब हमने जो रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे ले लिया साढ़े आठ परसेंट से देखिए स्टार्टिंग हो जाती है एसबीआई बैंक में, और सबसे जो कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर ऑफर करा जाता है वो यहाँ पे कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय जिनका सैलरी अकाउंट एसबीआई बैंक में होगा उन्हीं लोग को ऑफर करा जाता है। तो हमने जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मोटा मोटा ले लिया कि हमको अगर साढ़े आठ परसेंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर यहाँ पे लोन ऑफर करा जाता है और 15 लाख का लोन अगर हम सबसे पहले 15 साल के लिए लेते हैं, चौदह हजार सात सौ इकहत्तर की मेरी ईएमआई जो हर महीने महीने हमको देनी पड़ेगी, टोटल इंटरेस्ट हमको ग्यारह लाख अट्ठावन हजार रुपए का पे करना पड़ेगा। इसके अलावा अगर हम इसको 10 साल के लिए लेते हैं 15 लाख के लोन को, अठारह हजार पाँच सौ अट्ठानवे रुपए की मेरी ईएमआई बनेगी, टोटल इंटरेस्ट हमको सात लाख इकतीस हजार सात सौ बयालीस रुपए का पे करना पड़ेगा। इस तरीके से आप अपना ईएमआई और टोटल इंटरेस्ट कैलकुलेट करके देख सकते हो इस ईएमआई कैलकुलेटर पर। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आपको किसी भी बैंक के लोन्स के ऑफर जानने हो, चाहे वो एसबीआई बैंक के होम लोन हो या एचडीएफसी बैंक के होम लोन हो या पर्सनल लोन हो या car loan, two wheeler loan, education loan, saving account, credit card, तो उसके ऑफर वगैरह के link, rate of interest, features, benefit आप यहाँ से देख सकते हो। जैसे हम एसबीआई बैंक के होम लोन पे जाते हैं तो जितनी भी यहाँ पे स्कीमें चल रही हैं उसके रेट ऑफ इंटरेस्ट, उसकी जो है डिटेल्स देख सकते हो। जैसे कि हमने बताया यहाँ पे साढ़े आठ परसेंट से देखिए स्टार्टिंग होती है होम लोन की, मैक्सिमम जो है इलेवन पॉइंट वन फाइव परसेंट तक रेट ऑफ इंटरेस्ट जाता है। इसके अलावा और सारी स्कीमों के बारे में इंफॉर्मेशन देख सकते हो और एसबीआई बैंक जो भी ऑफर लॉन्च करती है उसका भी लिंक आप इस वेबसाइट पर देख सकते हो। तो इस वेबसाइट का भी जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आई होप वीडियो हमारा आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर ना हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मैं आप कमेंट करके बता सकते हो कि एसबीआई बैंक की और कौन सी होम लोन स्कीम के बारे में आप हमसे इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हो। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।